एक महीने दस दिन पहले अररिया के भड़गामा मोड़ पर एक सड़क हादसा हुआ था। उस हादसे में पति पत्नी की मौत हो गई थी। एक महीने दस दिन के बाद भी उनके परिजनों को सरकार द्वारा जो लाभ मिलता है पाँच लाख रुपए अभी तक नहीं मिला है। इस बात की जानकारी के लिए हम पहुंच गए हैं मिथिलेश जी के दरवाजे पर। उनके ये छोटे भाई हैं, ये सबसे छोटे हैं, ये मझले भाई हो गए और उनकी बेटी हो गई। बाकी जो दो जो लड़के हैं वो अभी कॉन्वेंट में पढ़ रहे हैं। हम सारी जानकारी प्राप्त करेंगे कि आखिर इसके पीछे की हकीकत क्या है, क्या है, आखिर क्यों नहीं मिला है। मेरे हाथ में आप देखेंगे, देखिए एफआईआर की कॉपी आपको दिखाई देगा और नीचे में आप देखेंगे तो ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट है। इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्लियर रूप से लिखा हुआ है कि क्रस्ट इंक्लूडिंग फेस, यानी कि जो खोपड़ी है सिर, जो सिर का, ये जो है ये पूरा क्रश कर गया, यानी कि पूरा आ, आप चिपटा हो गया। साथ ही उनका जो चेहरा है वो भी चिपटा हो गया, क्लियर यहाँ पर दिया हुआ है। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट सिर्फ इनकी मिथिलेश जी की नहीं है, साथ में उनकी जो वाइफ है उनकी भी है, दोनों की है और दोनों की सेम ही कंडीशन बताया जा रहा है। और एफआईआर के अंदर जो जानकारी दी गई है, जो आरोप लगाया गया है, वो लगाया गया है कि गाड़ी number B R zero one G B four three nine three ये पीछे से आती है और फिर पहले जो दम जो पति पत्नी थे उनको पीछे से ठोकर मारती है और उस पर चढ़ा के आगे निकल जाती है। ये सारा चीज़ इस पर दर्शाया हुआ है। साथ ही आप देखेंगे तो एफआईआर जिस आईवीसीज के अंदर दर्ज किया गया है, केस नंबर एक सौ पचपन बट्टे तेईस, उसके बाद दो सौ उनासी तीन सौ चौंतीस ए पी, उसके बाद ये सारा कुछ इसमें मेंशन किया हुआ है। अब हम इनसे पूछते हैं कि आखिर पिछले एक महीने दस दिनों से इनको मुआवजा क्यों नहीं मिला है। आ, सबसे पहले आप मुझे बताएं कि जिस, जिस प्रकार से लगातार आप कॉल कर रहे थे कि अभी तक मुआवजा नहीं मिला है, तो कहाँ दिक्कतें हो रही है? जब पुलिस प्रशासन के पास आप पहुँचते हैं तो क्या बोलते हैं वो?
बोलता है कि यहाँ पे हमको बुलाता है दस बजे। दस बजे जाते हैं तो वहाँ पे बोलता है कि यहाँ पे बैठिए, सर आ रहा है। आने ये दो घंटा बैठ के आते हैं, फिर बोलता है जाओ कल आना, दो बजे, चार बजे, यही बोलता है और कुछ नहीं है।
मतलब आपको बुलाते हैं सुबह दस बजे बुलाते हैं, शाम के चार बजे आपको छोड़ देते हैं और फिर बोलते हैं कि कल आना, आज समय नहीं मिला।
जी जी। आज समय नहीं है।
ये काम कौन करते हैं?
वही सर बोलते हैं वहाँ पे, थाना पे बोलते हैं।
थाना पे कौन, थाना अध्यक्ष बोलते हैं या केस आईओ बोलते हैं?
केस आयोग जो कारी सर है वो भी बोलते हैं।
कारी जी, कारी पासवान, अच्छा वो बोलते हैं।
जी जी जी।
इसके अलावा क्या आपके दरवाजे पर आपके क्षेत्र के जो विधायक हैं, एमपी है, जो जनप्रतिनिधि लोग हैं, वो पहुंचे यहाँ पर?
यहाँ पे कोई नहीं पहुँचा अभी तक।
अच्छा, अभी तक नहीं पहुंचे वो।
जी नहीं पहुँचा कोई नहीं। नहीं।
किसी प्रकार की कोई मुआवजा मिला आपको?
किसी प्रकार का सर नहीं मिला हमको मुआवजा, कुछ नहीं मिला है सर।
कुछ नहीं मिला। एक महीने दस दिन के दौरान आप कहाँ कहाँ पहुँचे इंसाफ मांगने के लिए?
यहाँ पे थाना पे गए, कोर्ट गए, यहाँ पर बोला कि जाओ ये सब कागज़ आएगा तब आना मेरे पास, नहीं तो यहाँ से जाओ।
कौन से कागज़?
डी टी आर ऑफिस या वहाँ पर भी गए थे हम, कुछ नहीं हुआ वहाँ से।
हाँ, कौन सी कागज़ की बात कर रहे हैं?
यही जो एफ आर कॉपी है, ये सब पोस्टमार्टम रिपोर्ट था, ये सब हमको नहीं मिला, आ, अभी मिला है तो जाएंगे।
अच्छा, अब जाइएगा, ठीक है।
जी।
तुम बाबू बताओ, अभी तुम पढ़ाई कर रही है या, या फिर ऐसे ही हो? क्या कर रही हो?
अभी न
क्या काम करती, क्या करती हो? पढ़ती हो या फिर घर में ही रहती हो?
घर में रहे
घर में। जब पिताजी तुम्हारे थे दुनिया में तो फिर उस वक्त क्या कर रही थी? पढ़ती थी या फिर घर में रहती थी?
पढ़ै रहियै।
पढ़ रही थी। आप छोटे भाई हैं और आप साथ में रहते हैं, जैसे बताइए घर की हालत कैसी है, कैसे आप लोग ज़िंदगी जी रहे हैं?
ये घर का हालत तो बहुत ख़राब है, लेकिन अभी तक जो हमारा भाभी और भैया जब से हुआ है एक्सपायर, अभी तक कुछ नहीं मिला है। ये बच्चे लोग को कहीं से कहीं कमा खटा करके खिला रहे हैं। पूरा जो है ये चल रहा अभी गड़बड़ चल
आपका जो भतीजा है दोनों ठो, वो कहाँ है?
वो दोनों स्कूल में है।
स्कूल में।
जी।
तो कैसे स्कूल पहुँचे, कौन पढ़ा रहे हैं उसको?
यही वाला आया था मीडिया वाले, वही ले गया, तो बोला पूरा रिक्स लेंगे हम।
हाँ
सर रहता है जीतू सर, उन्हीं ने बुलाया वहाँ से फारबिसगंज से, वही ले गया बच्चे दो को।
हाँ, अच्छा, जीतू सर कौन है?
जीतू सर यहाँ थाना पे रहता है, पपल क्या है,
हाँ, अच्छा अच्छा अच्छा, वो ले गए यहाँ से।
पत्रकार है
उनका आपसे कोई संबंध है?
जी। जानकारी है कि यहाँ पर ये रहता वो रहता तो बताया।
अच्छा, वहाँ पढ़ाने के लिए ले गए।
मेरा बड़ा बड़ा पापा का लड़का रहता है ना वहाँ पर, बबलू रजक मुखिया था पहले का, हाँ तो वही बताया। बबलू भाई का दोस्त है वो,
आप समझ सकते हैं कि इतने दिन गुजरने के बाद भी अभी तक इनको मुआवजे के तौर पर जो सरकारी प्रावधान है अभी तक मिला नहीं है। काफ़ी परेशान है। इनके जो दोनों आ, बच्चे थे, जो दोनों लड़का था, उनको इन्हीं के जानने वाले कोई बबलू करके नाम करके है, है ना?
बड़े पापा का लड़का है वो।
अच्छा, बड़े पाग लड़का है, तो वो यहाँ से ले गए और फिर किसी जगह वो पढ़ा रहे हैं। चूँकि उनके गुजरने के बाद इनके घर में कुछ बचा नहीं है, कोई आस बची नहीं है, सभी बेघर हो गए हैं। माता जी बताइए, जिस प्रकार से अभी तक मुआवजा नहीं मिला है और पुलिस प्रशासन संतोषजनक कार्रवाई नहीं कर रही है, क्या कहेंगे इस पर?
तो इस पर क्या कहेंगी? तो उसको गुजर जाएगा कैसे? वो बच्चा पोसल जाएगा कैसे? हमको लाभ जब होगा तब ना वो बच्चा का पोसेगा।
नहीं तो हम कतऽसँ हमर समाङ्ग है जे हम कमा करके वो बच्चा को पोसेगी।
नहीं नहीं, बिल्कुल सही बताया आपने। आप बोलिए जरा सा, क्या कहेंगे इस पर? इस प्रकार से अभी तक कोई देखने के लिए नहीं आ रहे हैं, क्या बोलेंगे इस पर?
हम लोग को कोई सहारा नहीं है। यही चाहते हैं सब मिल कर के मदद कीजिए। जो नहीं है।
कोई सहारा नहीं। आप माता जी बोलिए, जिस एमपी को जिता के भेजते हैं, जिस एमएलए को जिता के भेजते हैं, अभी तक घर को देखने के लिए वो लोग नहीं आए हैं, क्या कहेंगे इस पर?
एतना जे दुनिआँमे छै एम पी आ एम एल ए वार्ड सदस्य समिति तऽ सब छै तऽ हमरा लिए कि खतमे छै? एतना जे हमरा घटना भेलै दू दू टा जे रोड पेरापर मरलै ओकरा लिए कोइ सहारा नहि छै दुआरिपर कोइ नहि आबै छै।
कोई नहीं आवे
कोइ नहि आबै छै। आ नहि देखै लए आबै छै नहि पूछै लए आबै छै जे बाल बच्चा की खेलकै नहि खेलकै केना छऽ नहि छऽ।
कोई नहीं।
एकर कोन चीज हेतै? हमरे सब पब्लिक जे छै एतने पर ने मुखिया समिति वार्ड सदस्य आ एतना जे बनलै एम पी विधायक सब बनलै। जब देखबे नहि करतै ओकरा भोट आर दए कऽ हेतै कोन चीज?
आप जैसा आइए, इधर आइए, आगे आइए। आए कल आए हैं बाबा, आप बोलिए, आइए आप जैसे बोलिए, क्या नाम हुआ आपका?
शिव नारायण पासवान।
शिव नारायण पासवान। शिव नारायण जी जरा बोलिए कि जिस प्रतिनिधियों को आप बुला रहे हैं, आप लोग शांत रहिएगा, जिस जनप्रतिनिधियों को आप लोग जिता रहे हैं वो आपकी मदद के लिए आगे नहीं आ रहे हैं, जब मुसीबत होती है तो क्या कहेंगे इस पर?
अभी तक तो कोई नहीं आया, कोई जनप्रतिनिधि नहीं आ सका है, नहीं नहीं थाना प्रभारी देख रहे हैं, नहीं विधायक, नहीं एमपी, कोई नहीं आया है, कोई नहीं, नहीं कोई लाभ मिला है बच्चा का।
कोई नहीं आया है। सोचिए, यहाँ भी कुछ और लोग भी मौजूद, देखिए दृश्य के माध्यम से दिखा दीजिए, सभी लोग यहाँ पर मौजूद हैं। आप जैसे माता जी बोलिएगा कि जिस जनप्रतिनिधियों को आप लोग जिताती हैं, एमएलए एमपी लोग को जिताती हैं, वो लोग नहीं आते आपके दरवाजे पर, जबकि आपने उनको वोट दिया है, क्या कहेंगे इस पर?
हम लोग किश्ती उठा के खाना खाते हैं और किश्ती भरने के लिए मिथिलेश रजक जा रहे हैं। उसी रोड पर भर को सकेला।
आप अपने भाषा में बोलिएगा, आप आप, आप मैथिली इसको छोड़ दीजिए, हाँ अपने भाषा में बोलिए।
मिथिलेश हम लोग किश्ती चलाते हैं और मिथिलेश राजा का वो भी किश्ती चलाते हैं।
हाँ
किश्ती भरने के लिए जा रहे हैं, मोटर हो गया है सुकेला मोड़ में, उसको देखने वाला कोई नहीं है।
हाँ
यहाँ पर एम पी है, एम एल ए है, मुखिया सरपंच है, उसको कोई उद्धार करने वाला नहीं है। बच्चा को देखने वाला कोई नहीं है और कोई देखने वाला क्या बच्चा खाएगा।
अच्छा, कोई देखने वाला नहीं है। जैसा आप बताइए, कहाँ गए आप? इस तरफ आइए जरा सब, जैसे बताइए कि जो मुखिया यहाँ के हैं आपके पंचायत के, क्या उसने कुछ आ, आ, मदद किया? आप
कुछ भी मदद नहीं किया सर।
कुछ पैसा वैसा दिया?
पहले दिया था, छः हज़ार रुपया दिया था।
कितना दिया था? छः हज़ार रुपया दिया था।
जी
तो अपने कोष से दिया होगा, अपने जेब से दिया होगा?
जी, हमको मालूम नहीं है जेब से दिया कि कहाँ से दिया।
जेब से दिया होगा, चूँकि अगर अंतो कबीर अंत्योष्टि की योजना की बात करिएगा तो उसमें तीन हज़ार पच्चीस रुपया देता है जलाने के लिए, उसके बाद जो पैसा देता है तो वो अलग अपना ही कोष हो गया।
जी।
आप जरा बताएंगे क्या बोलना चाहते हैं इस पर?
की बोलबै? कोइ नहि आबै छै नहि M P M L A कोइ नहि आबै छै। आ नहि विधायक कोइ नहि देखै लए आबै छै नहि सुनै आबै छै। बच्चाके के खिएतै के पिएतै के की करतै कोइ नहि आबै छै।
कोई ना आवे छै।
कोइ नहि। कोइ शहरे नहि छै तऽ की करतै?
हाँ, आप जरा बोलिएगा, बोलिए क्या बोलना चाहती है, बोलिए।
की बोलबै, बच्चाके कोइ देखैवला नहि छै। बच्चाके कोन दशा हेतै? बच्चाके कोइ कमाके खिएतै नहि दादा छै नहि दादी छै नहि माय छै नहि बाप छै। टुगर तरह कतहु ठड़ा रहै छै। एकटा बिस्कुटो खाय लए बच्चा आफतमे रहै छै। आँय, ओकरा लिए दुनिआँके लोक सोचतै कि नहि सोचतै? ओ मुखिया सरपञ्च सोचै छै? नहि सोचै छै। खाली भोट लए एतै। हमरा आरके धारमे डूबैत रहै छियै, अङ्गना घरमे पानि रहै छै। भोट दहक ला अथी पुला देबह, भोट दए दै छियै, पुला दै लए बिसरि जाइ छै।
हाँ,
देखिए नहीं यहाँ पे विधायक आया नहीं मुखिया आया है प्रदीप सिंह सांसद है वो भी नहीं आया है। बच्चा अकेला घूमता नहीं पढ़ता नहीं लिखता कुछ नहीं करता है। कोई नहीं देखता है इसको नहीं कोई नहीं देखने वाला।
कोई देखने वाला नहीं। आप जैसे बोलिएगा, जिस प्रकार से जनप्रतिनिधियों को जिता करके भेजते हैं आगे और सबकी उम्मीदें रहती है कम से कम जीतने के बाद ये हमारे लिए भला करेंगे, वही जनप्रतिनिधि इनको देखने तक लेने पहुंचते हैं, तो क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, जनप्रतिनिधि जो भी बनता है अपना घर बनाने के लिए बनता है और अपना जो भी बनता है अपने लिए बनता है, दूसरा जनता को फेंक देता है। जिस तरह नहीं जो सामान सड़ जाता है तो फेंक देता है, उसी तरह फेंक दिया हम लोग को संसद। रोड नहीं है हम लोग के इधर, रोड का भी तो वही हाल है, जो कि 2015 में मिट्टी वर्क हुआ, गिट्टी गिरा, इसके बाद आज तक नहीं देखने आया कोई, कोई संसद नहीं आया, नहीं विधायक आया है। सिर्फ बोला जाता है लेकिन क्या नहीं जाता, कागज पे सब चीज़ हो जाता है बस।
इस मुद्दे पर आप क्या कहेंगे जिस प्रकार से डबल आप एक तरह के मर्डर कहिए उसको, हालांकि हादसा बोला गया है उसको, लेकिन उस हादसे की वजह से पूरा परिवार बिखर गया है, सड़क पर आ गए हैं, खाने के लिए लाले पड़ गए हैं। इसके बावजूद जो संबंधित एमपी हो चाहे एमएलए हो, वो लोग नहीं पहुंचते मदद के लिए, इसे लेकर क्या कहेंगे?
हम यही कहेंगे कि मदद किया जाए, गरीब पूरा गरीब है, नीचो गरीब है, कमाता है तो घर चलता है, नहीं कमाता है तो भूखे सोना पड़ता है, पानी पी कर के सो सोता है। समाज लोग मिल कर के जो होता है, जिसके घर में रोटी नमक जो भी बनता है बच्चा को खिलाते हैं, बस यही करते हैं।
आ, जैसे भैया बताइएगा, क्या आपके दरवाजे पर किसी एनजीओ की तरफ से कोई व्यक्ति आए यहाँ पर मदद के लिए?
कोई नहीं आया सर, कोई नहीं।
कोई संगठन के तरफ से कोई भी लोग नहीं आए? आपने बोला कि मुखिया छः हज़ार रुपये दिया था, उसके अलावा कोई कुछ नहीं दिया।
वो तो जब
जिला परिषद आए थे यहाँ पर,
जी नहीं, कुछ नहीं दिया।
पैसा वैसा कुछ दिया आपको?
के जिला पर
जिला परिषद, जिला परिषद जो है, आपने बोला कि पचास हज़ार दिया था।
यहाँ से आया था वो क्या बोलते हैं मझा।
मुझा।
हाँ तो नवीन या, यादव आया था।
नवीन यादव,
हाँ जी वो पाँच हज़ार रुपया दिया था।
नवीन यादव वो कौन है?
जी। बीजेपी का नेता है सर।
अच्छा, नवीन यादव।
जी।
अच्छा, आप आप कुछ बोलेंगे भैया इस घटना को लेकर? आप कुछ कहेंगे?
मिथिलेश कुमार को अभी तक कोई मुआवजा नहीं मिला है।
हम्म,
मिलना चाहिए उसको, अभी कोई कोई लाभ नहीं मिला है सरकार को, जो वादा किया गया था वो अभी तक नहीं मिला है।
आठ रोज का वादा किया।
आठ रोज़ दस दिन का वादा किया था सब पब्लिक मिलके जब रोड जाम किया था, वहाँ ट्रक को जो पकड़ा था, अभी तक कुछ नहीं हुआ, नहीं तो फिर रोड जाम होगा।
हाँ,
मिलना चाहिए मुआवजा।
सही बात है। आप ज़रा बोलिए भैया, अपनी बात को आप रखते हैं बड़े बेबाकी से, बताइए।
हम तो यही कहेंगे एमपी और विधायक को कि मिथिलेश कुमार को इंसाफ मिलना चाहिए, ठीक है। उसका बाल बच्चा को देखभाल करना चाहिए। उसका भाई भी एगो है बेचारा कंडम में है, क्या करेगा वो बेचारा। गांव समाज उसको देखता है, कम से कम आना चाहिए एमपी विधायक को, थाना से आना चाहिए पुलिस दरोगा को, नहीं आ रहा है कोई, क्या करल जाए। तो अंतिम में वही होगा, रोड जाम होगा। रोड जाम होगा तो फिर वही फिर दंगा होगा। दंगा होने से क्या फ़ायदा है, इससे बढ़िया आके एमपी विधायक बेचारा को इंसाफ दिलवाएं। और कहें और क्या कहेंगे।
एक बात बताइए ज़रा सा, आप आपके दरवाजे पर एसडीओ हो चाहे फिर एसपी डीएसपी कोई आए यहाँ पर?
कोई नहीं आया।
ये बेचारा के देखिए, ये देखिए, ये ये भी एक्सीडेंट में पहले बेचारा हुआ था। हम लोग चंदा लगा के बेचारा को इलाज कराएं, बचाएं, चंदा लगा के बचाए हैं इसको। वो भी अगर बच जाता ना, सांस अगर भगवान दे देता तो उसको भी बचा लेते, लेकिन क्या करें, ट्रक इसी के ऊपर चढ़ गया, नहीं बचा पाए। इसको बचाए, चंदा लगा के बचाए, कोई एमपी विधायक ने इसको साथ दिया। एक दिमाग है, एक दिमाग पर चल रहा है बेचारा, और यही बच्चा को देखभाल कर रहा है, क्या करेगा बेचारा।
हाँ हाँ, बोलिए ज़रा सा, क्या बोलेंगे इस पर?
मेरा कहना एक ही है कि मिथिलेश कुमार और उसकी वाइफ जो एक्सीडेंट हुआ रोड अथी में, जब अभी तक कानून प्रक्रिया में उस उसका सारा प्रोफाइल गया, न एसडीएम जो आया वो भी बोला 20 से 25 रोज़ के अंदर हो जाएगा, उसका भी काम नहीं हुआ। एसडीएम जितना भी जिला मजिस्ट्रेट है, डीएम साहब, उसको भी इस बात को एक्शन लेना चाहिए। बताइए इस बच्चा के आखिर किसी का बच्चा हो, कौन देखने वाला? आजकल कौन दुनिया में देखता? माँ बाप रहता, कोई एक रहता तो देखने वाला होता। आजकल किसी को दुनिया में कोई देखने वाला नहीं। हमारे कहने का मतलब है जो भी है इसको न्याय मिलना चाहिए। और बच्चे को अब देख लीजिए इसका चेहरा कितना मासूम है, हाँ? ये किसी का बच्चा या उसी का होता, कोई भी बड़ा पदाधिकारी हो तो अपने आप को क्या महसूस करता।
बिल्कुल सही बात है। देखिए, इसके घर में कमाने वाले भी हैं नहीं कोई। एक जो ये छोटा भाई है मिथिलेश जी के, ये भी कहीं ना कहीं पूर्ण रूप रूप से तंदुरुस्त नहीं है। तो अगर आपसे कुछ अगर आप कोई संगठन वाले खबर को देख रहे हैं और आपसे कुछ हो सके तो इनकी मदद करिए। और हम यहाँ के जो एमएलए हो चाहे एमपी हो या संबंधित जो जो जनप्रतिनिधिगण है, उनसे भी हम आग्रह करेंगे कि आप आइए यहाँ पर और एक बार देखिए इसकी स्थिति को और इनकी जितना से ज़्यादा हो सके मदद करने की कोशिश कीजिए। बाकी इसे लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि बाकी लोगों तक जानकारी पहुंच पाए। फिलहाल के लिए मुझे इमरान को दीजिए यहीं पर इजाज़त। नमस्कार।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि हर अपडेट्स आप तक पहुंचती रहे।